नमस्ते विद्यार्थी मित्रों मैं निरारी गोयानी भुलका सागर विद्याभुवन में आपका स्वागत करती हूँ कक्षा आठवी इकाई साथ हार की जीत हम लोग इसका पहला भाग अगले विडियो लेक्चर में पढ़ चुके है मैंने भी बड़ी प्रसंशा सुनी है इस इकाई में खड़कसी नामक एक डाकू और बाल भार्दी नामक एक बाबा के बीच का सम्वाद दिया गया हुआ है मैं पण तेनी गणी बद्धी प्रशंशा सांबड़ी छे उसकी चाल तुम्हारा मन मोह लेगी तेनी चाल तारू मन मोही लेवी छे कहते हैं देखने में भी बड़ा सुन्दर है आ घोडा नी वाथे रही छे के छे के देखाव मापन ए घोड़ा खुबत सुन्दर छे क्या कहना जो उसे एक बार देख लेता है उसके हदय पर उसकी छबी अंकीत हो जाती है एव के वाई के ए घोड़ा ने कोई एक बार जोईले तो एमनू चित्र एमनी छबी जे कोई पर जोनार व्यक्ती ना हदे पर अंकीत थै जैने याद रही जै बहुत दिनों से अभिला आशा थी आज उपस्थित हो सका हूँ गणा दिवस्थी एवी आशा हती परन्तु आजे अहीं आववानों मोकों मलियों छे मने आवु खडक्सीं कहे चे बाबा भरती और खडक्सीं अस्तबल में पहुँचे बाबा भरती और खडक्सीं अस्तबले टले के गोडा ने राखे लिजे जग्या छे त्या पहुँचे बाबा ने गोडा दिखाया खमण से बाबा ये अभिमान थी गोडा बताव्यों खडख सी हैं, खुबज आशचर्य थी है गोडा ने जोयू उसने सहस्त्रो गोड़े देखिये थी, सहस्त्रो याने की सो खडख सी है, सो जेतला गोड़ा ओ, जोया हता इसके पस्चात उसके हदोई में हल चल होने लगी तेने सो घोडा जोए लाता परंतो आ घोडाने जोईने तेने कई समझना पड़ी बालको किसी अधिरता से बोला परंतो बाबा जी इसकी चाल न देखी तो क्या वो खडक सी ने बोल्यों कि बाबा आनि चाल न देखी तो सुध है गएू बाबा जी भी मनुष्य ही थे बाबा जी पन मनुष्य ज़ता अपनी वस्तु को प्रशन सा दुसरे के मुँख से सुनने के लिए उनका हदे अधिर हो गया मनुष्य ने लेने बाबा भारती ने पन एमना घोडाना वखान बीजाना मुख्यती सामपरवा गमता आता इतले के वखान सामपरवा माटे एखुब उदावडा थे गया अधिर्या थे गया गोडे को खोल कर बाहर ले गये गोडे ने जिया बांधे लो हतो त्यांदी खोली ने बाहर ले गया गोडा वायु वेग में उड़ने लगा वायुवेग में उड़ना याने की खुबज जड़ब थी दोड़वा लाग्यो घोड़े की चाल देखकर उसके हदय पर साप लोट गया घोड़ानी चाल जोईने तेना हदय पर साप वी चड़ाए गयो अजीब एहसास थे वह डाकू था और जो वस्तू उसे पसंद आज जाए उस पर वह अपना अधिकार समझने लगता था खड़कसी एक डाकू हतो आथी तेने जेपन वस्तू पसंद आवे ते वस्तू पर ते पोतानों अधिकार समझवा लगतो उसके पास बाहू बल था और आदमी थे तेनी पासे बढ़ हतो शक्ती हती अने लोको बढ़ता के घोड़ा ने जब तकरीने लई जाए जाते जाते उसने कहा बाबा जी मैं यह घोड़ा आपके पास न रहने दूँगा खड़कसी हैं जाता जाता है बाबा जी ने उकहिऊ के आघोड़ो हवे हूँ तमारी पासे रहवा दैश नई बाबा भरती डर गए अब उन्हें रात को नीद न आती बाबा भरती डरी गया एने लाग्यों के हवे खड़कसी पाक कुज आ घोड़ा ने एनी पासे थी छीनवीने लई जशे अने हवे एने रात रे उंग पन न आवती सारी रात अस्तबल की रखवाली में कटने लगी अखी रात गोड़ाने जे जग्याई बान्ते लोँचे ए जग्याणी रखवाली रखवाली एटलेके द्यान राखता प्रतिक्षन खड़क सीह का डर लगा रहता था प्रतिक्षन एतले के दर्रेक चने दर्रेक समये तेने खड़क सीहने डर लगतो होतो परन्तु कहीं महीने बीट गये और वह न आया परन्तु घणा महीना विती गया घणा बदर समय थाई गयो परन्तु ये आपयो नई यहां तक कि बाबा भरती कुछ असावधान हो गए कि अवे बिल्कुल चीन्तित नहा था अवे ने डर पण जतो रही हो कि खोड़ो येनो कड़कसी लाई जशे संधिया का समय था बाबा भरती सुल्तान की पीट पर सवार होकर गुनने जा रहे थे सुर्यास्तनों समय हो तो बाबा भरती सुल्तान नी पीट पर बेसी ने सवारी करवा माटे जय रही हो था इस समय उनकी आखों में चमक थी और मुख पर प्रसन्नता आ समये तेनी आखों मा चमक अने मोड़ा पर प्रसनता खुशाली हती कभी घोड़े के शरीर को देखते कभी उसके रंग को और वह मन में फुले न समाते क्यारेके घोड़ा ना शरीर ने जोता क्यारेके ना रंग ने जोता अने मन ही मन खुबच खुश थता सासा एक और से आवाज आई अचानक एक बाजुती आवाज आवेओ ओ बाबा इस कंगले की सुनते जा एम केशे क्या कंगार आगरीबनी बात सांभर दो जा आवाज में करूणा थी ना आवाज मां दया करूणा हती बाबा ने घोड़े को रोक लिया बाबा ये घोड़ा ने तमभाविदी दो रोकी लिदो देखा एक अपाहीज रुख्ष की छाया में पड़ा करा रहा है तेने जोयू तो एक अपंग मानस एक रुख्ष नी छाया में बेठो बेठो खुबज अम पीडा दायक अनुभव करी रहे हो है यो लागतू तू अने इने बूम पाड़ी बोले क्यो तुम्हें क्या कस्त है बाबा भरती एने पुछ्यू के कहे तने शू दूख छे अपाहीज ने हाथ जोड कर कहा अपंग मानस जेह तो एम ने हाथ जोडी ने बाबा ने कीदू बाबा मैं दुख्या रहू उँँ खुबच दुखी छू मुझ पर दया करो मारा पर दया करो रामा वाला यहां से तीन मेल है मुझे वही जाना है घोडे पर चढ़ालो परमात्मा भला करेगा एजे व्रुद्ध गरीब कंगाल मानस तो एने रामा वाला नाम नुए गाम हतू त्या जवान हतू ने कीदू कि अहीं थी एत्रान मेल माईल आवेलू छे मने अहीं थी त् भगवान तमारू भलू कर शे वहां तुम्हारा कौन है बाबा भरतिये पुछ्यू के त्याहां तारू कौन शे दुर्गादत वेद का नाम सुना होगा उनका सोतेला भाय हो दुर्गादत नामनो एक वेदनो नाम ते सामबल यू शे एव गिदू तेनो सोतेला भाय छू बाबा भरति ने घोडे से उतरकर अपाहिसको घोडे पर बैठा लिया और स्वयम उसकी लगाम पकड़कर दिरे दिरे चलने लगा बाबा भरति एनो पोतानो घोडे होगा चता एन नीचे उतरी ने चालवा लगया अने पेला व्रुद्ध मानस ने घोडा पर बैसाड़ी दिदो ससा उन्हें एक जटकासा लगा और लगाम हाथ से छुट गई अचानक एने एक जटको लगयो अनेनी लगाम बाबा भरति ना हाथ मा थी छुटी गई उनके आश्चर्य का ठीका ना न रहा तेना आश्चर्य नो कोई पार न रहियो जब उन्होंने देखा कि अपाहिस गोड़े की पीट पर तनकर बैठा है और गोड़े को दोड़ाये लिए जा रहा है एमने जोईू के गोड़ा उपर बैठेलो ए अपंग मानस गोड़ा ने दोड़ावानी जिस स्थितीमा बैठेलो छे और गोड़े को दोड़ाये लिए जा रहा है उन्हें गोड़ा ने दोड़ावीज रहियो छे उनके मूसे भई विसमाय और निराशा से मिली हुई छीक निकल गई गोड़ा ने दोड़ावी ने लई जशे अने अन्हें पासे थी खोड़ो छीनवाय जशे जेथी करीने तेना मूख मा थी भई आश्चर्या निराशा वाली एक चीस निकली गई वह अपाहिस डाकू खड़क सी था ते अपंग डाकू खड़क सी हैं तो बाबा भरती कुछ देर तक तो चुप रहे इमने अतलो बदो आगात लागयो के थोड़ी बार माटे तो ए चुप अज रहिया इसके पस्चाद कुछ निश्चरी कर पुरे बल से चिला कर बोले जर खड़क सी हैं आव वाद सामड़ी ने घोड़ा ने रोकी लिदो उसकी गरदन पर प्यार से हाथ फेरते हुए कहा बाबा जी यह घोड़ा अब न दूगा तेने घोड़ा नी पीट पर हाथ फेर भी ने कहियो कि बाबा जी हवे आ घोड़ों हुँ तमने नहीं आप अगर एक बात सुनते जाओ परन्तु एक बात सामड़ी दो जा खड़क सी ठाहर गया खड़क सी उपर रही गयो बाबा भरति ने निकट जाकर उसकी और ऐसी आखो से देखा जैसे बकरा कसाई की और देखता है बाबा भरती ये निकड़ अटले पांसे खड़क सही नी पांसे जहीने एवी नजर थी जोयू के जाने बक्राने कसाई एटले के कतल खाना मा जे लोको होये ने कसाई के वाई एवी नजर थी जोयू फिर कहा त्यार पछी की दू यह घोडा तुनारा हो चुका है मैं तुमसे इसे वापस करने के लिए नहीं कहूंगा आ घोडो होवे ता रोज चे हूँ तेने पांचो लिवा माटे नहीं कही शकू परन्तु खडक सीं केवल एक प्रातना करता हूँ उसे अस विकारन करना नहीं तो मेरा दिल तूट जाए एम ने किदू क्ये होवे आ घोडो तारोज छे परंतु आनो अस्विकार ना करतो होवे तु आ घोडो श्विकारी ले नहीं तो मने खुब ज नहीं गमें के नुद दिल्टुर जे शेम किदू के एम ने इवात तेने गम शे नहीं बाबा जी आग्णा कीजिये बाबा ने किदू के रजा आपो मैं आपका दास हूँ के वल्य घोडा न दूँगा अब घोडे का नाम न लो मैं तुमसे इसके विशय में कुछ न कहूँगा अबे तुगोडा नू नाम नालेश अबे आगोडा विशय है उतने कैज नहीं कहूँँ मेरी प्रात्ना के वल्य है कि इस घटना को किसी के सामने प्रगत्ना करना अबे बस मारी तने एक प्रात्ना छे कि आ वातने कोईनी सामे के तो नहीं खड़क सिह कामू आश्चर्य से खुला रह गया खड़क सिह नू मोधू आश्चर्य ने लिदे खुलूज रही गया अबे एक खुबज आश्चर्य चकित थाए गयो उसका विचार था कि उसे घोडे को लेकर यहां से भागना पड़ेगा तेनर शुआँ तु मनमा के एने कगड़ा ने बाबा पासे थी चोड़ी न ले जवो पड़ शे पर्ण्तु बाबा भ़र्ती ने स्वयम उससे कहा इस घटना को किसी के सामने प्रगत ने करना परन्तु बाबा भरतिये एने सामे थीज किदू के आ वात ने कोई नी सामे केतो नई क्यों हो खोडाने भगाडीने छिनवीने लई जतो हतो इससे क्या प्रयोजन सिद्ध हो सकता है आना लिदे आना लिदे कहे यवी योजना सफ़ल थे शके के जेती करीने बाबा भरतिये आव करियोशे खडकसी हावू विचारे छे खडकसी ने सोचा बहुत सीर मारा खडकसी है खुबज विचार्यू खुबज विचार्यू बहुत सीर मारा ये जरूर करता वधारे विचार्यू उसने अपनी आखोए बाबा भारती के चहरे पर गड़ा दी और पुछा बाबा जी इसमें आपको क्या दर है तेने हारी गएली नजर थी जो इने बाबा भारती ने पुछियू के आमा तमने शो डर छे सुनकर बाबा भारती ने उत्तर दिया आसांबली ने बाबा भारती जवाब आपको लोगों को अगर इस घटना का पता लग गया तो वे किसी गरीब का विश्वास न करेंगे लोगों ने आ वातनी जो जान थोई तो कोई पड़ मानस गरीब लोगों नो विश्वास नहीं करे या कहते कहते उन्होंने सुल्तान की और से इस तरह मूँ मोड लिया जैसे उनका कोई सबंध ही ना रखा हो आवाद कहता कहता सुल्तान सामें एतले के खोड़ा सामें बाबा भारती ये ये विरीते जोयो के एनी साथे इनों कोई सबंध जरहियो ना होई बाबा भरती चले गए परन्तु उनके शब्द खडक सिंग के कानों में उसी प्रकार गुंज रहे थे बाबा भरती हवे खडक सिंग पांसे थी जता रहिया परन्तु एने कहला शब्दों खडक सिंग ना कान मा हजू गुंजी रहिया हता सोचता था कैसे उच्छे विचार है पवित्र भाव है ये विचार यूँ के बाबा भरती ना विचार केटला सुन्दर छे, केटला पवित्र छे उन्हें इस घोड़े से प्रेम था तेने आघोड़ा साथे खुबज प्रेम हतो इसे देखकर उनका मुँः फुल की नाए खिल जाता था आ मोड़ा नो मोड़ू जोईने तेमने खुबज खुशी मलती कहते थे इसके बिना मैं ना रह सकूंगा बाबा भरती तो एउज केता कि आघोड़ा वगरते रही शक्षे नहीं इसकी रखवाली में वे कई राज सोय नहीं आनी रखे वाड़ी करवामा ते तो कितली रातों तो सुता न थी बजन भक्ती न कर रखवाली करते रहे बजन भक्ती ने पन छोड़ी ने आ घोड़ा नुझ ध्यान राख्यू एमने परन्तु आज उनके मूख पर दुख की रेखा तक न दिखाई दी पड़ी परन्तु आज घोड़ा ने छोड़ता एना मोड़ा पर एक पन दुख नो भाव देखाणों नहीं उन्हें के वल्य ख्याल था कि कहीं लोग गरीबों पर विश्वास करना न छोड़ दे एसा मनुष्य मनुष्य नहीं देवता है परन्तु एने बसमन मा एक जबाव हतो कि कोई पन मनुष्य गरीब पर्थी विश्वास न उठी जा एना माटे पोतानुमन पसंद गोड़ो एने खड़कसी जबाडाकूना हाथमा सोबी दिदो रात्री के अंधकार में खड़कसी बाबा भरती के मंदीर में पहुँचा खुज रात्री ना अंधकार मां बाबा भरती ना मंदीर मां खड़कसी आव्यो चारो और सन्ना चा था एटले के चारे बाजु शान्ती हती एकदम अवाजवगरनू बातावरण हतु आकाश में तारे टिम्टिमा रहे थे आकाश में तारा पन देखाई रहे थे थोड़ी दूर पर गाउं के कुत्ते भोख रहे थे त्याथी थोड़े दूर गामना कुत्रा भसवानों अवाज आवी रहे हो थो मनिर के अंदर कोई शब्द सुनाय न देता था मन्दिर नी अंदर एकपन शब्द संबढ़ाय रहयो हतो नहीं खड़कसी सुल्तान की बाग पकड़े हुए था खड़कसी धिरे धिरे अस्तबल के फाटक पर पहुँचा खड़कसी सुल्तान ने लईने धिमे धिमे अस्तबल के फाटक पर पहुँचा यानि कि खोडा ने जे जग्याय बाध्व माँ तो त्या ना दर्वाजा पर पहुँचियो पाटक खुला पड़ा था पाटक खुलू जहतू किसी समय वहां बाबा भरती स्वयम लाठी लेकर पहरा देते थे कि जे जग्याय बाबा भरती पोते लाकडी लईने रखे वाड़े करता परन्तु आज उन्हे किसी चोरी किसी डागे का भई न था परन्तु आजे तेमने न कोई चोरी थवानों के न कोई डाकूनों भई हतो खड़क सी ने आगे बढ़कर सुल्तान को उसके स्थान पर बांद दिया और बाहर निकल कर सावधानी से फाटक बंद कर दिया खड़क सी है बाबा भरती जे जग्या पर खोड़ा ने बांद था तेहां फाटक खोली ने अस्तवल मा इने बांदी दिदो अने दर्वा जो वाचो बंद करी ने थी निकले गयो इस समय उसकी आखों में नेकी क्या आसु थे आ समय एने आखमा नेतिक ताना एकले सच्चाएना आसु आवी गया दुख लग्यू एने जेना करवा पर रातरी का तिसरा पहर बीत चुका था एकले के मध्यरातरी पचिनों समय चौथा पहर प्रार आरंब होते ही बाबा भरती ने अपनी कुट्या से बाहर निकल कर थन्डे जल से सनान किया बाबा भरती ये तेनी जुपडी माथी बाहर निकली ने थन्डा पाने थी सनान करियो उसके पश्चाद इस प्रकार जैसे कोई स्वपन में चल रहा हो उनके पाउं अस्तबल की और बढ़े त्यार पची रोजनी आदत प्रमाने अस्तबल तरफ तेना पग चालवा लाग गया परन्तु फाटक पर पहुँचकर उनको अपनी भूल प्रती धुई परन्तु फाटक सुधी पहुँची ने तेने तेमनी भूल समझाणी साथ ही घोर निराशाने पाउं को मन मन भर का बना दिया इतले के एने खुबज निराशा थाई अने पग ने लिदे इतले के जे घोड़ो एने खड़क सीने आपी दिदो एक कार्य पर खुबज निराशा थे मन भरी भरी ने खुबज पस्ताना वे वहीं रुख गये तेत्या थम भी गया खोड़े ने अपने स्वामी के पाउं की चाप को पहचान लिया और जोर से हिन हिनाया अब बाबा भर्ती आश्चर्यों और प्रसन नता से दोड़ते हुए अन्नर गुसे बाबा भर्ती खुबज आश्चर्यों और खुशी थी अन्नर पहच्या और अपने प्यारे घोड़े के गले से लिपटकर इस प्रकार रोने लगे मानों कोई पीता बहुत दिन के बिचड़े हुए पुत्र से मिला रहा हो अन्ने गोडा ने गले लगाडी ने एक लुबधुरडवारा ग्या के जाने कोई पीता नों पुत्र घणा बधा समय थी एना थी छुटो पड़ी गयो होई अन्ने पच्छी अन्ने मया होई बार बार उसकी पीत पर हाथ फेरते बार बार उसके मुँपर थपकिया देते वारेम बार एनी पीत पर हाथ फेर होता अन्ने वारम बार एना मोडा पर टापली मारता मारता फिर वे संतोस से बोले अने पछी ये खुबत संतोस थी बोल्या अब कोई गरीबो की सहायता से मूह नहीं मोडेगा अने बोल्या के हवे गरीबोनी सहाय करवा मा कोई पाथी पानी करशे नई आव वात पर थी आबनने समझन मले छे के गरीबोनी हम्मेशा सेवा करवी जोईए जिम पाठनु नाम छे के हार की जीत इतले के बाबा भरतीनों मन पसंद घोड एन आपी देवा छता एमा एनी हार थयती परंतु आ घोड पाचों मलता एनी जीत थय एतले के अमुक वखत आपनी हार माज आपनी जीत रहेली होई शे एमना शब्दा अर्थ छे करूना एतले के दया किर्ती यश प्रशंसा एतले के तारीफ वीचित्र एतले अनोखु अधीर नोम अर्थ छे बेचेन उतावलू सहसानो अर्थ थाय अच्चानक कंगाल एतले के निर्धन नेकी एतले के भलाई ख्यात एतले के बदनाम चाप एतले के पगनो ध्वनी पगनो अवाज दुरुणा एतले के नफरत अभीलाशा यानी की इच्छा छवी एनो और्थ थशे चित्र तस्वीर वाय उवेग इतले हवाकी गती प्रतिक्षान इतले हर पल, दरेक समय, विस्म इतले आस्चरीय, प्रयोजन इतले उद्धेश्य, कंगला यानी की कंगाल, निर्धन, गरीब, अपाहीज इतले के विकलांग, अपंग, बाका यानीकी सुन्दरोर, बहादूर, अस बाब इतल इतले तबेला, घुड़साल, खरहरा, वह कंधी या बुरुष, जिसे घोडे के रोये साफ किये जाते हैं, बाग, इतले घोडे की लगाम, लट्टू होना, इतले के मोहित होना, फुलान समाना अती प्रसन्न होना, आख नीची होना, इतले लजित होना, फूट फूट कर रोन इतले बहुत रोना, साप लोटना, यानिकी इर्शा होना, सेर मारना, इतले अत्य अधिक मानसिक परिश्रम करना